हेलो फ्रेंड हेलो फ्रेंड आज मैं बनाने आ लिए आपके लिए कठल की सबजी यह देखिए यहां मैंने तीन पाओ के करीब कठल लिया है यहां मैंने दो बड़े बड़े टमाटर लियें स्लाइस कर लियें यहां मैंने अद्रक लसन का पेश लिया है मैंने दरदरा इमाम यहां मैंने पांचे प्याज ले ले लिए चौप कर लिए अपने फ्रायदान में आउयल डालकर अपना कठल फिराई करूंगी मैं यह बीज निकाल कर इसाफ कर दिया है बीज को बिल्कुल अच्रीके से देखिए इसमें अगर इसके अंदर बीज रह जाता है तो हमारा मसाला इसकें नहीं पहूंच पाता तो मैं अथै इसको बीज निकाल कर साफ करके बहुत अच्छा लगता है बीज इसको बिल्कुल अलगी तरीके से निकाल कर फिराई कर लेंगे अब यह हम फिराई कर लेंगे इसमें देखिए हमारे ही काजन थोड़ा पठल के लिए होता रह गया है लेकिन कोई बात नहीं है अब मैने सोच है, मैंने डाल दिया है तो इसी में स्राइर कर लेती है करहें प्राय कड्रूब करेंगे डैर इसको हम यहां पर स्था सकारी करेंगे बच्छा के तो अब तक押्राय हो रहा है अम इक धरना आवर्ण यहां डालेंगे यहां अस sudah ग्याराव का दालेंगे यह कि ज यहां मेरा तेल गरम हो रहा है यहां मैंने कुछ मसाले ले लेखे लेखे मेरा ओव्य गरम हो चुका है इसमें में जीन बीम लूगी तो नहीं आपना अपक्राइब घर लिगा गरम है इसमें दालूं एक जीरा जाएब लिगता है और यहां मैंने अपना अध्रकलसन पूर्ट कर रखावा था ही माम दस्के में वो डाल दूएं कोच्छी से फ्राइब करना है कोच्छी से जूम दें कोच्छी से जूम दें मैं अपनी हरी मिट्च कटिवी डाल रही है और यहां में स्लाइब की ही चौप की ही प्याज अपनी में डाल दूएं यहां जब तक मेरी प्याज हो रही है तब तक यह अच्छी से थोड़ी सी डीप ज्राउन हो जाएं तब तक मैं अपने यह कठल को चला लेती हूं इसको देखते रहना यह अच्छी से फ्राइब हो जाए और बीचे ताकि यह लगे ना इसको अच्छी से फ्राइब करेंगे खाने मुद्ध होती अच्छा लगता है देखें अपने यह प्याज दब ढूने वाली है बस समझो वही गई है अब इसमें अपने चौक एगए हुए टमाटर एड करोंगे। यह अच्छे से इसको भूं लेए इस सब्जी में इस मसाले को जितना च्छे सरीशे से भूं ते रहेंगे हमारा सुआज निखर कर आएगा। यह देखें यहां हमारा कथल फिराय हो चुका है। बस इतना ही करेगा। जादा निकरना इसको नहीं तो यह जल जाएगा। पर हमारा वो सौद जो आना है वो नहीं आपड़ाएगा। हमारा कथल ज़न रहे हैं अब इसमें फिल्दी एड करेंगे। 1 टी स्पोन हल्दी पाउडर, 1 टी स्पोन रेड जी, भनी पाउडर, अछवा दन्वसार नम्मा, तुछी से छुआ है, ये देखिया हमारा मसाला, काफी अच्छा कलारा राई इसमें, और खाने में बहुत अच्छा लगता है इसका कज़र देखिए माश्यला के बहुती लजीज आ रहा है तो देखिए अच्छी तरीके से बुनाई हो चुकी है और इसको जितना हम ज्यादा बूनते हैं अच्छी से जितने ही हम इसकी बुनाई करते हैं अच्छा स्वादा यह हमारा कठल जाएगा इसमें हमने फ्राइब करके रखाता अब हम इसमें एड़ कर दो है अब कि देखिए ना बहत्रीन कलारा रहा है इसमें इसमें हमारा कठल इसमें इसमें थोड़ा पानी आड़ करूंगी आदे गलास से भी कम थोड़ा सा पानी आड़ किया है तारकि मसाला कुछ ज्यादे ही सब्दी हमारी कुछ ज्यादे को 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 सब् कि अपना कूकर बन कर देंगे हम इसे एक स्टीटी लगाई इसको बन कर रहे हूं यहां मैं अपना कूकर कोल रही हूं मेरी सब्जी बन कर रेड़ी होगी यह देखिए अच्छा कलर आया है देखिए मैं सर्फ कर आपको दिखा रहे हैं सब्जी अपनी यह देखिए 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 अपनी टेस्टी बनीए यहां आप खाएंगे इसको टेस्ट बनाईए का जरूर आप घर पर अपने बहुत जादर लजीच लगती बहुत जादर टेस्टी बनीए परांटे के साथ कुल्चे के साथ और भटूरे के साथ आप किसी भी चीज से नान से ले सकते हैं बहुत जादर टेस्टी लगती है जादे लगती हैं